हेलो मेरे प्यारे बच्चों, तो आज हम करने वाले हैं क्लास सेवन्थ का मैथ्स, चैप्टर नंबर है एट, जिसका नाम है rational number, और ये एक्सरसाइज है 8.2। इसमें हमें पहले क्वेश्चन में गिवन है सम फाइंड आउट करना है। इससे पहले मैंने जी जो 8.1 डाला था, आई होप आपने उसको देखा होगा, और वो बहुत ही इजी था। हमने उसमें बात करी थी rational number होते क्या हैं, एंड किसी भी दो नंबर के बीच में अगर rational number फाइंड आउट करना है तो कैसे फाइंड आउट करेंगे, असेंडिंग ऑर्डर है और ग्रेटर देन लेस देन कैसे फाइंड आउट करेंगे, वो सब हमने किया है। तो अगर आपने नहीं देखा है तो उसको देखिए, उसके बाद ये आपको अच्छे से समझ में आएगा। पहला क्वेश्चन है five by four plus minus eleven upon में फोर। डिनोमिनेटर सेम है तो जस्ट सामने सामने नंबर को प्लस कर दो। अब देखो फाइव प्लस माइनस इलेवन है तो प्लस माइनस माइनस होता है, तो इलेवन में से फाइव जाएगा तो क्या आएगा सिक्स, बट यहाँ पे बिगर वैल्यू जो है उसका साइन रखेंगे, तो माइनस सिक्स अपॉन में ये फोर है तो फोर हो जाएगा, है ना। और इसका सिंपलेस्ट फॉर्म क्या होगा, थ्री टू जा सिक्स होता है तो minus three and two two जा फोर होता है, तो ये डिवाइड हो जाएगा, है ना। तो माइनस थ्री बाई टू इसका सिंपलेस्ट फॉर्म हो जाएगा। अब करेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड। अब देख सकते हैं यहाँ पे डिनोमिनेटर डिफरेंट है, तो सबसे पहले हमें इसका एलसीएम लेना पड़ेगा, है ना। तो एलसीएम क्या हो जाएगा इसका, थ्री और फाइव का एलसीएम फिफ्टीन होता है, है ना। मैं आपको इसमें दो तरीके बताऊंगी, जो भी आपको समझ में आए उस तरीके से कर सकते हैं। तो एलसीएम हमने फिफ्टीन ले लिया, तो पहले एक लाइन ड्रॉ करो, नीचे लिखो फिफ्टीन, थ्री से फिफ्टीन को डिवाइड करना है, डिवाइड करने पे क्या आएगा, फाइव आएगा, थ्री फाइव से फिफ्टीन, उस फाइव का मल्टीप्लाई इस फाइव में करना है, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। फिर प्लस है तो प्लस, अब इस फाइव से इस फिफ्टीन को डिवाइड करना है तो क्या आएगा, थ्री आएगा, उस थ्री का मल्टीप्लाई थ्री में करना है यहाँ पे ऊपर वाले में, तो थ्री थ्री जा नाइन। अब इन दोनों को प्लस करोगे तो क्या हो जाएगा, थर्टी फोर अपॉन में फिफ्टीन। तो ये तो था पहला मेथड। दूसरा है, अब क्या कर सकते हैं आप, इसका क्रॉस multiplication भी कर सकते हैं। फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, थ्री थ्री जा नाइन और फाइव थ्री जा फिफ्टीन। मतलब कि पहले इसका इसमें करना है, इसका इसमें करना है, फिर इसका इसमें करना है, ऐसे होता है, ठीक है। ये वाला काम कर सकते हो आप। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा फिर से थर्टी फोर अपॉन में फिफ्टीन। तो ये मैंने दो तरीके बताए, आपको जो भी समझ में आया उससे कर सकते हैं। अगर ये और डिवाइड होता तो हम इसका सिंपलेस्ट फॉर्म कर देते, बट ये नहीं होगा, है ना। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है, minus nine upon ten plus twenty two upon fifteen. Ten और फिफ्टीन, इसका एलसीएम क्या होगा, थर्टी होगा, है ना। तो इसका एलसीएम थर्टी होगा, तो पहले लिखो यहाँ नीचे थर्टी, टेन थ्री जा थर्टी है ना, तो थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन है ना, टेन थ्री जा तो थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन प्लस फिफ्टीन टू जा थर्टी, टू ट्वेंटी टू का मल्टीप्लाई ट्वेंटी टू में करोगे तो फोर्टी फोर। आंसर क्या आएगा, माइनस प्लस माइनस होता है तो इसमें से ये माइनस होगा तो क्या हो जाएगा सेवनटीन, और साइन जो है बड़े की होती है तो ये बड़ा है तो इसलिए प्लस हो जाएगा थर्टी। ये पहला मेथड था। दूसरे में आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, है ना, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा फिफ्टीन नाइन जा one one hundred thirty five minus का प्लस ट्वेंटी टू टेन जा टू हंड्रेड ट्वेंटी अपॉन में फिफ्टीन टेन जा वन हंड्रेड फिफ्टी, है ना। अब इसको आप सॉल्व कर लो, प्लस माइनस माइनस करोगे तो जो आंसर आएगा फिर उसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कर देना, सिंपल। तो ये मैंने दोनों मेथड बता दिए, ये आप उसका आंसर लिख लेना, ठीक है, ये होमवर्क है। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है minus three upon minus eleven plus five by nine. LCM क्या होगा, नाइन्टी नाइन, है ना। अब इसमें एक और मेथड बताती हूँ मैं, लिखो यहाँ पे माइनस थ्री अपॉन में minus eleven equals to denominator ninety nine के फॉर्म में लिखो, है ना। अब इलेवन से नाइन्टी नाइन को डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, नाइन आएगा, दैट मीन्स इलेवन नाइन जो नाइन्टी नाइन, है ना। डिवाइड करके भी देख सकते हो या फिर ये भी देख सकते हो कि किस नंबर का मल्टीप्लाई करोगे कि नाइन्टी नाइन आएगा। अब अगर नाइन का नीचे मल्टीप्लाई किया तो ऊपर भी नाइन का होगा, तो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, माइनस ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, है ना। और वैसे भी माइनस नहीं होगा ये, ये क्योंकि ये माइनस माइनस है ना, तो ये दोनों प्लस हो जाएंगे, है ना, ये डिवाइड हो जाएगा, तो यहाँ कुछ भी नहीं लिखो। एंड दूसरा नंबर फाइव बाई नाइन लिखो, five by nine equals to denominator as a ninety nine. अब फिर नाइन्टी नाइन है ना, तो इलेवन जा हो गए, नाइन इंटू इलेवन नाइन्टी नाइन, तो ऊपर भी इलेवन का मल्टीप्लाई कर दो, फाइव इलेवन जो फिफ्टी फाइव, सिंपली। अब इन दोनों को प्लस कर लो, ट्वेंटी सेवन अपॉन में ninety nine plus fifty five upon में नाइन्टी नाइन। अब डिनोमिनेटर सेम है तो आंसर क्या आ जाएगा, जस्ट प्लस करोगे तो हो जाएगा two and five two plus seven and eight, eighty two upon ninety nine हो गया। तो ये तीसरा मेथड भी मैंने बता दिया। तो आपको तीनों मेथड में से कोई भी समझ में आया होगा उससे कर सकते हैं। ये माइनस माइनस अपने आप डिवाइड हो जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, है ना। Minus eight upon nineteen plus minus two upon में फिफ्टी सेवन, एलसीएम क्या हो जाएगा, नाइनटीन और फिफ्टी सेवन का फिफ्टी सेवन होगा, नाइनटीन थ्री जा फिफ्टी सेवन होता है ना क्योंकि, तो जस्ट अब यहाँ पे डिनोमिनेटर में, अब मैंने पहला वाले मेथड से कर रही हूँ, फिफ्टी सेवन लिखो, नाइनटीन थ्री जा फिफ्टी सेवन होता है एंड थ्री एट जा ट्वेंटी फोर होगा, तो minus twenty four plus fifty seven जो वन में डिवाइड करोगे तो वन ही आएगा, तो one into minus two minus two. अब क्या आ जाएगा डिनोमिनेटर में तो फिफ्टी सेवन ही रहेगा, और ये देखो माइनस प्लस माइनस और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे तो ट्वेंटी सिक्स आ जाएगा। और इसकी वैल्यू जो है साइन माइनस है क्योंकि बिगर नंबर है तो यहाँ पे माइनस ट्वेंटी सिक्स, तो बस ये आंसर हो जाएगा, है ना। तो इस तरीके से हमने क्वेश्चन नंबर फाइव कर लिया। सिक्स क्या है, minus two by three plus zero, तो आंसर क्या आएगा, माइनस टू बाई थ्री ही आ जाएगा, है ना। सेवन है, minus two is three, one by three plus four is three by five. अब पहले इसको हमें सिंपल में कन्वर्ट करना पड़ेगा। थ्री टू जा six plus one seven, minus seven upon three plus five four जा ट्वेंटी, ट्वेंटी प्लस थ्री ट्वेंटी थ्री upon में फाइव। अब यहाँ पे देखो एलसीएम क्या हो जाएगा इनका, फिफ्टीन, है ना। अब देखो यहाँ पे देखो minus seven upon three upon में फिफ्टीन, थ्री इंटू फाइव करोगे तो फिफ्टीन आएगा, सेवन इंटू फाइव करोगे तो थर्टी फाइव आएगा, एंड यहाँ पे माइनस हो जाएगा ना, माइनस है ट्वेंटी थ्री अपॉन में फाइव इक्वल्स टू लिखो फिफ्टीन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन तो ट्वेंटी थ्री थ्री जा क्या हो जाएगा सिक्सटी नाइन। अब बस इन दोनों को प्लस कर दो, minus thirty five by fifteen plus sixty nine upon fifteen. अब देखो ये प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो इसमें से सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या आएगा four and six minus three is three, thirty four upon में फिफ्टीन, एंड साइन बिगर की होगी तो ये बिगर है तो इसलिए प्लस हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने पहला क्वेश्चन कर लिया जिसमें हमें सम फाइंड आउट करना था, और मैंने आपको तीन तरीके बताए, जो भी आपको इजी लगता है उस तरीके से सॉल्व कर ले कर लेना है, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन में हमें इसको सब्ट्रैक्ट करना है, तो सिंपल वही मेथड है, अगर डिनोमिनेटर सेम है तो जस्ट आप न्यूमरेटर को सब्ट्रैक्ट कर दो, आंसर आपका आ जाएगा। लेकिन अगर डिनोमिनेटर सेम नहीं है तो आपको एलसीएम फाइंड आउट करके या फिर क्रॉस multiplication करके या फिर जो मैंने थर्ड मेथड बताया उस तरीके से कर सकते हैं, बस subtraction. तो इसको भी करके देखते हैं। Write down first question, seven upon twenty four minus seventeen upon thirty six. LCM क्या हो जाएगा इसका, देखो ट्वेंटी फोर और थर्टी सिक्स का एलसीएम सेवेंटी टू हो जाएगा क्योंकि सेवेंटी टू जो है दोनों के ही टेबल में आता है, सेवेंटी टू। अब यहाँ पे लिखो डिनोमिनेटर सेवेंटी टू, ट्वेंटी फोर से अगर सेवेंटी टू को डिवाइड करोगे तो थ्री आएगा, एंड थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन होता है, है ना, माइनस है तो माइनस, थर्टी सिक्स टू जा होता है, डिवाइड करने पे टू आएगा, एंड टू सेवेंटी जा थर्टी फोर होता है। बस अब यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर दो, ये स्मॉलर है तो माइनस में आएगा आंसर, क्या आएगा इसमें माइनस करोगे तो माइनस का थर्टीन अपॉन में सेवेंटी टू, बस ये आंसर हो गया। सेकेंड क्वेश्चन है Five by sixty three minus minus का six upon twenty one. LCM क्या हो जाएगा? सिक्सटी थ्री और twenty one, twenty one three जा सिक्सटी थ्री होता है, तो यहाँ पे सिक्सटी थ्री ही इसका एलसीएम हो जाएगा। तो लिख दें यहाँ पे सिक्सटी थ्री, इसको इससे डिवाइड करोगे तो वन आएगा, वन फाइव ज़ा फाइव माइनस ट्वेंटी वन से सिक्सटी थ्री को डिवाइड करोगे तो थ्री आएगा, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, माइनस है तो माइनस का एटीन। अब देखो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो क्या आएगा आंसर, ट्वेंटी थ्री अपॉन में सिक्सटी थ्री है, minus six upon thirteen minus minus seven upon fifteen. अब देखो थर्टीन और फिफ्टीन का हमें एलसीएम तो नहीं पता है, है ना, क्योंकि बड़े नंबर है, तो आप सिर्फ ये लिख दो थर्टीन इंटू फिफ्टीन। इससे मैं आपको बताती हूँ क्या इजी होगा, है ना। तो जस्ट आप लिखो, लाइन ड्रॉ करो, थर्टीन इंटू फिफ्टीन लिख दो नीचे। अब देखो थर्टीन से अगर इस नंबर को डिवाइड करोगे तो थर्टीन थर्टीन डिवाइड हो जाएगा तो फिफ्टीन बचेगा। अब इस फिफ्टीन का मल्टीप्लाई करोगे सिक्स में तो माइनस नाइन्टी आएगा, है ना, इजी। एंड इस फिफ्टीन से इसको डिवाइड करोगे तो फिफ्टीन तो डिवाइड हो जाएगा, थर्टीन बचेगा। थर्टीन सेवन जा क्या होता है, नाइन्टी वन, तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस का नाइन्टी वन, है ना। अब देखो नीचे है तो एक बार मल्टीप्लाई कर लोगे अगर thirteen into fifteen one ninety five होता है, ये हो गया। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, नाइन्टी और नाइन्टी वन, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, बट ये प्लस माइनस फिर से माइनस हो जाएगा, तो नाइन्टी वन में से नाइन्टी जाएगा तो वन आ जाएगा आंसर, तो one by ninety five, one ninety five इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर करते हैं। Minus three upon eight minus seven by eleven, इसका एलसीएम क्या हो जाएगा, एटी एट, तो जस्ट एटी एट लिखो यहाँ पे। एट से एटी एट को डिवाइड करोगे तो इलेवन आ जाएगा। अब eleven into three thirty three minus का, और ये माइनस इलेवन एट जा एटी एट, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, तो बस माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, तो यहाँ पे एटी नाइन हो जाएगा, और ये बिगर है तो यहाँ पे माइनस एटी एट, तो ये eighty nine upon eighty eight answer हो गया। लास्ट क्वेश्चन है five minus two is nine one by nine minus six, पहले इसको सॉल्व कर लो, नाइन टू ज़ा eighteen plus one nineteen minus nineteen by nine and minus six by one लिख दो। अब इसका एलसीएम क्या हो जाएगा, नाइन ही हो जाएगा इसका एलसीएम तो, है ना। तो बस यहाँ पे लिख दो नाइन, नाइन से नाइन डिवाइड हो जाएगा तो वन नाइनटीन जा नाइनटीन माइनस वन नाइन जा नाइन, तो नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर। अब देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस माइनस दोनों प्लस हो जाएंगे तो माइनस का सेवेंटी थ्री अपॉन में नाइन, ये हो जाएगा आंसर। तो इस तरीके से हमने क्वेश्चन नंबर टू भी कर लिया। आई होप आपको समझ में आएगा। मूव करते हैं थर्ड पे।
क्वेश्चन नंबर थर्ड में फाइंड द प्रोडक्ट, सिंपली आपको प्रोडक्ट फाइंड आउट करना है, तो multiplication is the product. इसमें सिर्फ सामने सामने multiplication होता है, न्यूमरेटर का न्यूमरेटर के साथ, डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर के साथ। उसके बाद इसके सिंपलेस्ट फॉर्म में लिख दो, जो डिवाइड हो रहा है उसको डिवाइड करके एंड आंसर आ जाएगा। तो इसको करके देख लेते हैं। Multiplication तो सबसे ईजी होता है एंड ईजी तो सारे ही होते हैं, बस आपको आना चाहिए। एंड प्लीज मेरी वीडियो को शेयर करिए, तभी जाके मुझे अच्छा लगेगा, मोटिवेशन मिलेगा, तो मैं और वीडियोस बनाऊंगी आपको, प्लीज, है ना। First question, nine upon two multiply by minus seven by four. अब देखो नाइनटीन, नाइन सेवन जा नाइनटीन बोला क्या मैंने, सॉरी, नाइन सेवन जा कितना होता है सिक्सटी थ्री, माइनस है तो माइनस सिक्सटी थ्री, टू फोर जा एट। अब देखो कुछ भी इसमें डिवाइड नहीं हो रहा है ना, तो बस यही हो गया आंसर इसका। Question number second, three by ten into minus nine. अब ये इसको डिनोमिनेटर, इसके नीचे कुछ भी नहीं है, नाइन ही है, तो बस सामने मल्टीप्लाई कर दो, क्या आ जाएगा थ्री नाइन जो ट्वेंटी सेवन, तो minus twenty seven upon ten, that's it. Third question है minus six by five into nine by eleven, क्या हो जाएगा सिक्स नाइन जा fifty four minus fifty four, eleven five जा फिफ्टी फाइव, दैट्स इट। तो इस तरीके से थर्ड कर लिया। फोर्थ, माइनस थ्री, थ्री नहीं है, three by seven into minus two by five, three two जा सिक्स, तो माइनस सिक्स, सेवन फाइव जा thirty five, simple. Question number five, three by eleven into two by five, तो हो जाएगा ये थ्री टू जा सिक्स एंड फाइव इलेवन जा फिफ्टी फाइव, है ना। इस तरीके से हमने ये कर लिया। लास्ट क्वेश्चन है three by five minus five into minus five by three. अब देखो यहाँ पे फाइव से फाइव डिवाइड हो गया, थ्री से थ्री, आंसर हो जाएगा वन। इतना इजी था क्वेश्चन नंबर थ्री। अब फोर तो इससे भी ज्यादा इजी, जिसमें हमें डिवाइड करना है। ये है find the value of this. ये हमें division गिवन है। division में क्या करना होता है आपको, जो नेक्स्ट ये वाला नंबर है ना, इसको जस्ट रेसिप्रोकल कर दो। थ्री जो है डिनोमिनेटर वो न्यूमरेटर कर दो और टू जो है डिनोमिनेटर कर दो, सिंपल। और ये साइन multiplication का हो जाएगा। करके देखते हैं, इजी है। क्वेश्चन नंबर फोर का वन है minus four divide by two by three. तो इसको कैसे करना है, माइनस फोर ये डिवाइड को मल्टीप्लाई करो एंड थ्री ऊपर चला जाएगा, थ्री बाई टू। अब देखो थ्री फोर जा ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व अपॉन में टू। अब टू वन जा टू होता है एंड टू सिक्स जा ट्वेल्व होता है, तो आंसर माइनस सिक्स आ जाएगा, है ना। आप चाहते हो तो यहाँ से भी इसको क्रॉस कर देते, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, बट ये भी ठीक है, है ना। Question number second, minus three by five divide by two, इसका क्या हो जाएगा minus three by five division का multiplication हो जाएगा एंड टू के नीचे वन तो है ना, तो वन बाई टू हो जाएगा। अब क्या हो जाएगा, थ्री वन जा थ्री माइनस थ्री बाई फाइव टू जा टेन, है ना। अब क्या हो जाएगा यहाँ पे question number third, minus four by five divide by minus three, minus four by five into one by minus three, है ना। तो फोर वन जा four, four minus four by five three जा फिफ्टीन, माइनस फिफ्टीन। अब ये माइनस से माइनस डिवाइड हो जाएगा तो आंसर आपका सिर्फ फोर बाई फिफ्टीन ही आएगा, right. Minus one by eight divide by three by four. अब क्या होगा ये minus one by eight multiply four by three. अब देखो फोर वन जा फोर एंड फोर टू जा एट, आंसर क्या आएगा वन वन जा वन माइनस वन अपॉन में टू थ्री जा six. Five question number minus two by thirteen divide by one by seven minus two by thirteen same लिखो एंड ये अपोजिट हो जाएगा सेवन अपॉन वन, तो सेवन टू जा फोर्टीन अपॉन में थर्टीन वन जा थर्टीन, तो minus fourteen upon thirteen answer हो जाएगा। Question number six and seventh जो है होमवर्क है, इसका मुझे आंसर कमेंट करना, ठीक है। सो, इस तरीके से हमारा rational number का चैप्टर जो है एक्सरसाइज दोनों हो गई है, एंड होता है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, ये जो हमने सॉल्व किया। अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो प्लीज़ कमेंट करना, और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और इस वीडियो को प्लीज़ अपने ग्रुप में शेयर करना सो दैट जो भी बच्चे ट्यूशन नहीं ले रहे उनको इसका बेनिफिट मिले। बाय।